हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल iDealyo YouTuber। बहुत बहुत स्वागत है आपका। बच्चों, इस वीडियो में BIHAR PRIVATE MBBS COLLEGE के बारे में हम पूरा इंफॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाले हैं। कॉलेज के फी स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, किस कॉलेज में कितने ऑल इंडिया रैंक तक एडमिशन जो है वो पॉसिबिलिटी है, सिख माइनॉरिटी का कितने रैंक तक एडमिशन हो सकता है, मुस्लिम माइनॉरिटी का कितने रैंक तक एडमिशन हो सकता है, प्राइवेट एमबीबीएस कॉलेज में अनरिजर्व कैटेगरी वाले बच्चे का कितने रैंक तक एडमिशन हो सकता है, किस कॉलेज की कितनी फ़ी है, ओवरऑल पैकेज क्या है, इसके बारे में पूरी डिटेल में हम डिस्कस करने वाले हैं। कौन-कौन से नए कॉलेजेस जुड़े हैं, किस कॉलेज में कितनी सीट है, इसके बारे में पूरा इन्फॉर्मेशन आपको बिहार के प्राइवेट एमबीबीएस कॉलेज के बारे में इस वीडियो में मिलने वाला है। वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, लेकिन वीडियो थोड़ा मिस मत कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे इन्फॉर्मेशन जो है, बहुत सारे डार्क पॉइंट जो है इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूं। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आप सबों के लिए रहने वाला है, जो बच्चे बिहार के प्राइवेट एमबीबीएस कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं उनके लिए। गवर्नमेंट कॉलेज के ऊपर जो है वो मैं एक स्पेशल वीडियो जो है बना दूंगा। ये वीडियो सिर्फ प्राइवेट एमबीबीएस कॉलेज के लिए है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। व्हाट्सएप और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। बच्चों, ये बीसीईसी की काउंसलिंग की वेबसाइट है। 2024 की अगर हम बात करें तो अभी तक जो है चॉइस फिलिंग का शेड्यूल नहीं आया है। 21 तारीख को आपका मेरिट लिस्ट आना है, उसके बाद counselling, choice filling, seat allotment, document verification का शेड्यूल जो है वो आ जाएगा। अगर हम सीट मैट्रिक्स की बात करें बिहार के प्राइवेट एमबीबीएस कॉलेज की, जो 2024 का सीट मैट्रिक्स है उसमें टोटल 9 कॉलेजेस हैं, जिसमें कि आपको पहला कटिहार मेडिकल कॉलेज है जिसमें टोटल 150 सीट है, अनरिजर्व सीट 53 है, मुस्लिम माइनॉरिटी रिजर्व सीट 75 है और एनआरआई कोटा का 22 सीट है। बच्चों, ये जो एनआरआई कोटा का सीट है, अगर ये सीट जो है वो नहीं भरता है तो इस सीट को कन्वर्ट करके एनआरआई कोटे में जो है वो शिफ्ट कर दिया जाता है। ठीक है, माता गुजरी में 100 सीट है, 55 अनरिजर्व सीट है, जिस पर किसी भी स्टेट के बच्चे जो है वो एडमिशन ले सकते हैं। अगर आप अदर स्टेट वाले हैं तो आपको क्या है कि जनरल कैटेगरी के क्वालिफाइंग मार्क्स पर आपको एडमिशन लेना पड़ेगा। अगर आप नीट क्वालिफाई हैं तभी आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। मुस्लिम माइनॉरिटी के 30 सीट है और एनआरआई का 15 सीट है। नारायणा मेडिकल सासाराम की हम बात करें तो 250 सीट है, अनरिजर्व 213 सीट है और एनआरआई के लिए 37 सीट है। ठीक है, लॉर्ड बुद्धा में 100 सीट है, मधुबन मेडिकल में 150, नेताजी सुभाष में 100, श्री नारायणा मेडिकल सहरसा में जो है 150 है, आरडीजीएम में 150 है और हिमालय में 50 सीट जो है वो दिया गया है। अनरिजर्व के लिए 43 है और एनआरआई कोटे के लिए 7 सीट है।
बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो किसी भी किसी ना किसी काउंसलर से काउंसलिंग करवा रहे होंगे, तो उनके लिए मैं एक चीज़ कहना चाहता हूं कि बहुत सारे ऐसे काउंसलर्स हैं, आपका लो स्कोर है, ठीक है, मान लीजिए कि आपका 200-250 नंबर है, वो आपको ये कह देंगे कि आप 2 से 2.5 लाख 3 लाख आप हमें पेमेंट कर दो, मैं आपको कटिहार और माता गुजरी जो है वो दिलवा दूंगा। तो बच्चों वो क्या करते हैं ना, ऐसे में क्या करेंगे कि आपका एनआरआई कोटे से वो जो है वो फॉर्म फिलअप कर देंगे। एनआरआई कोटे का डबल फी है, अगर मान के चलिए 10 लाख अगर सेमेस्टर का फी कटिहार मेडिकल कॉलेज का है तो आपको सीधा 18 से उन्नीस लाख, उन्नीस लाख जो है एनआरआई कोटे से फी भरना पड़ जाएगा। ऐसे में क्या होगा कि आपकी बहुत सारी सुविधाएं आपको नहीं मिलेगी, ठीक है, ये चीज़ होता है। अगर ये सीट खाली रह जाता है तो एनआरआई कोटे में बाद में कन्वर्ट हो जाता है। ऐसे में क्या होता है कि जो भी काउंसलर आपका एडमिशन करवाएंगे एनआरआई कोटे से, कॉलेज को पैसा मिल गया, काउंसलर्स को भी कॉलेज वाले पैसा दे देते हैं। मैं किसी कॉलेज की प्रॉपर बात नहीं कर रहा हूं कि कौन से कॉलेज वाले पैसा देते हैं किस काउंसलर्स को सीट फिलअप करवाने के लिए। ये मेरिट बेस जो है वो काउंसलिंग होना है। अब क्योंकि काउंसलिंग जो है वो मेरिट के बेस पे ही मिलेगा, आपके स्कोर पे ही आपको सीट अलॉटमेंट होगा। कोई भी काउंसलर आपको सीट अलॉट नहीं करवाएगा। आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, सारे गाइडलाइंस को फॉलो करेंगे, रैंक बेस्ड काउंसलिंग करेंगे। अगर रैंक मैच कर गया काउंसलिंग में तो आपको कॉलेज मिलेगा, नहीं तो कॉलेज नहीं मिलेगा। ये चीज़ें होती है, ठीक है। ये देखिए, ये फाइनल सीट मैट्रिक्स नहीं है, चॉइस फिलिंग से पहले एक सीट मैट्रिक्स और फी स्ट्रक्चर जो है वो UGMAC BCEC के ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड होगा, उस पर भी मैं प्रॉपर वीडियोस जो है वो बना दूंगा। अभी देख सकते हैं हिमालय में 50 सीट है, लेकिन बिहार मेडिकल अथॉरिटी ने इसको अप्रॉक्स डेढ़ सौ प्लस सीट का जो है वो रिकॉग्नाइज किया है, लेकिन 50 सीट ही अभी तक एफिलिएटेड हुआ है। हो सके इसकी भी सीट बढ़ जाए, ठीक है। प्राइवेट डेंटल में देख सकते हैं कि 3 कॉलेजेस हैं, एक बुद्धा डेंटल में 100 है, उसके बाद मिथिला में 60 है और सरयुग डेंटल दरभंगा में 40 सीट है, ठीक है। इसमें हम प्राइवेट एमबीबीएस कॉलेज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। हो सके तो एक कॉलेजेस और बढ़ जाए प्राइवेट कॉलेज में। तो अभी जो है फिलहाल इतना सीट का और कॉलेजेस के अपडेट है। उसके बाद चलिए हम आइए आते हैं कट ऑफ के ऊपर। तो बच्चों ऑल इन बिहार के प्राइवेट एमबीबीएस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, ठीक है, अगर आपका स्टेट रैंक 6000 से नीचे आता है, ठीक है, तो आपको बिहार में प्राइवेट एमबीबीएस कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। अगर ऑल इंडिया की रैंक हम बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं अनरिजर्व का जो है 8,80,405 रैंक तक एडमिशन आपको मिलने के एकदम 100% चांसेस हैं, ठीक है। मुस्लिम माइनॉरिटी का देख सकते हैं अनरिजर्व जो है मेल के लिए इक्कीस सौ अड़तालीस रैंक स्टेट रैंक है, ठीक है। वहीं देखिए इसका दस लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ उनहत्तर रैंक तक जो है इनका एडमिशन हो जाएगा बिहार के एमबीबीएस प्राइवेट कॉलेज में। वहीं उसके बाद छः लाख तेरह हज़ार चार सौ बाईस सिख माइनॉरिटी का है नीट ऑल इंडिया रैंक और तिरपन सौ बिरासी तक जो है इनका स्टेट रैंक के हिसाब से एडमिशन हो जाएगा। एनआरआई का देख सकते हैं छः हज़ार रैंक तक स्टेट रैंक, वही वही आपको दस लाख पचास हज़ार नौ सौ पचासी रैंक तक जो है वो आपका एडमिशन एनआरआई वाले बच्चों का हो जाएगा। उसके बाद आइए हम आते हैं जो है एक प्रॉपर कट ऑफ जो है मैं आपको कॉलेजेस वाइज जो है वो बता देता हूँ, ठीक है। इसका मेरे पास डिटेल है, ठीक है। इस वीडियो को पूरा आप लोग अच्छे से सुनते रहिए। ये कॉलेजेस बाय वाइज जो है मैं कट ऑफ आपको बता रहा हूँ। बच्चों अगर कटिहार मेडिकल जिसमें कि टॉप में आता है, नंबर वन पर है कटिहार मेडिकल कॉलेज, दो नंबर पर है एमजीएम, तीसरे पर है सासाराम एनएमसीएच, लॉर्ड बुद्धा चौथे नंबर पर है, पांचवें पर मधुबनी है, उसके बाद श्री कृष्णा सहरसा है, उसके बाद नेताजी है एंड राधा देवी जोगेश्वरी मेमोरियल है, देन उसके बाद जो है आपका हिमालय आ जाता है जो न्यू कॉलेजेस हैं, ठीक है। अगर कटिहार मेडिकल की ऑल इंडिया अगर हम रैंक की बात करें तो इसमें क्या है कि आपका रैंक एक लाख सैंतीस हज़ार चार सौ तैंतीस रैंक तक आपको बिहार के प्राइवेट कॉलेज में अनरिजर्व वाले बच्चों को एडमिशन की पॉसिबिलिटी है, ठीक है, जिसका स्कोर जो है वो 500 के आसपास रह सकता है। एमजीएम किशनगंज का जो है वो एक लाख छियालीस हज़ार पैंतालीस रैंक तक पॉसिबिलिटी है, ठीक है। वहीं अगर सासाराम एनएमसीएच की हम बात करें तो इसका जो है वो तीन लाख नवासी हज़ार चार सौ सत्ताईस रैंक तक पॉसिबिलिटी है, इसका भी आपको तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास जो है वो कट ऑफ जाएगा, ठीक है। कटिहार मेडिकल कॉलेज और एमजीएम किशनगंज की अगर हम बात करें तो इसका जो है वो साढ़े चार सौ के एबव ही कट ऑफ रहने वाला है, ठीक है, साढ़े चार सौ के एबव ही। उसके बाद सासाराम का जो है तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास जो है वो कट ऑफ रहेगा। उसके बाद अगर लॉर्ड बुद्धा कोसी सहरसा की हम बात करें तो उसका छः लाख छियासठ हज़ार के आसपास जो है वो कट ऑफ रहने वाला है। उसके बाद ये तीन कॉलेजेस को छोड़ करके बिहार में जितने भी कॉलेजेस हैं वो जस्ट क्वालिफाई वाले बच्चे यहाँ जो है वो एडमिशन ले सकते हैं, इन कॉलेजेस को ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। मधुबनी मेडिकल कॉलेज की हम बात करें तो मधुबनी मेडिकल कॉलेजेस में आपको दस लाख सत्रह हज़ार के आसपास जो है वो कट ऑफ रैंक जाता है अनरिजर्व वाले बच्चों का। वही अगर नारायणा सासाराम की बात करें तो आपको वो सात लाख सड़सठ हज़ार के आसपास जाएगा इसका, ठीक है। उसके बाद हम आ जाते हैं नेताजी सुभाष में, तो बच्चों नेताजी सुभाष में क्या है, वही आपका छः सात, उसका भी सात आठ लाख के आसपास कट ऑफ जाता है। राधा देवी अगर जोगेश्वरी की हम बात करें तो 10 लाख के आसपास जो है अगर आपका रैंक है तो ये कॉलेजेस आपको मिल जाएंगे और जस्ट क्वालिफाई वाले बच्चे यहाँ एडमिशन ले सकते हैं। वहीं एमजीएम किशनगंज में अगर हम सिख माइनॉरिटी की हम बात करें तो इकसठ हज़ार सॉरी छः लाख साढ़े छः लाख के वाले बच्चे जो है वो एडमिशन ले सकते हैं। मुस्लिम माइनॉरिटी की हम बात करें तो तीन से साढ़े तीन लाख तक कटिहार मेडिकल कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। मधुबनी मेडिकल कॉलेज में है वो दस से साढ़े दस लाख रैंक वाले बच्चों का एडमिशन जो है वो हो जाएगा। अगर कटिहार मेडिकल के मुस्लिम माइनॉरिटी के हम कट ऑफ की अगर हम बात करें तो इसका जो है वो आपको तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास इसका कट ऑफ जाएगा। मधुबनी मेडिकल में जस्ट क्वालिफाई वाले बच्चे जो है वो एडमिशन ले सकते हैं। बच्चों उसके बाद क्या है कि हम आते हैं अब फी स्ट्रक्चर के ऊपर, ठीक है।
पहले मैं आपको ओवरऑल जो फी स्ट्रक्चर है वो मैं बता देता हूँ। माता गुजरी मेमोरियल कॉलेज जो किशनगंज में है उसका फी स्ट्रक्चर आपको 70 लाख का है ओवरऑल बजट, ठीक है। अभी 2024 का फी स्ट्रक्चर नहीं आया है, थोड़ा बहुत का डिफरेंस 1-2 लाख का डिफरेंस जो है वो हो सकता है, ठीक है। कटिहार मेडिकल कॉलेज का जो है वो आपको 65 से 67 लाख का है। नारायणा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल सासाराम जो है इसका आपको 70 लाख के अप्रोक्स का पूरा बजट है। लॉर्ड बुद्धा कोसी सहरसा जो है इसमें भी आपका 70 लाख के अप्रॉक्स का बजट है। नेताजी सुभाष मेडिकल कॉलेज जो है ये आपका 90 लाख के अप्रॉक्स इसका बजट है। मधुबनी मेडिकल कॉलेज जो है इसका आपको 82 से 85 लाख का बजट है। Shri Narayana medical college and research जो है इसका आपको 72 से 75 लाख का बजट है, ठीक है। उसके बाद Radha Devi Jogeshwari memorial college and hospital जो है इसका भी 70 से 75 लाख का बजट है। उसके बाद जो एक नया हिमालय कॉलेज आया है उसका भी 75 से 85 का बजट जो है वो आपका रहने वाला है। फी स्ट्रक्चर जैसे ही ऑफिशियल अपडेट होगा मैं उस पर भी एक प्रॉपर वीडियो जो है वो बना दूंगा आप सबों के लिए। ये 2023 का फी स्ट्रक्चर है, आप लोग देख सकते हैं। फी स्ट्रक्चर में कुछ ज़्यादा चेंजेस जो है वो नहीं होते हैं, ठीक है। थोड़ा बहुत का डिफरेंस जो है वो आपको रहने वाला है। अगर हम मधुबनी मेडिकल कॉलेज की अगर हम बात करें फी स्ट्रक्चर का, देख सकते हैं जनरल एंड माइनॉरिटी वाले बच्चे का जो फी है ट्यूशन फी वो 13,50,000 है। एनआरआई का जो है वो 21,000 डॉलर है, ठीक है। डेवलपमेंट फी दोनों का 50,000 है, हॉस्टल फी 3 लाख है, ट्रांसपोर्टेशन फी पर एनम 50,000 है, रिफंडेबल सिक्योरिटी डिपॉजिट जो है वो आपको 1 लाख पे करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद और भी चीज़ें जो है वो यहाँ पे देख सकते हैं, देख सकता है tuition fee payable annually charge 4.5 साल के लिए, ठीक है। ये पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप पर जो है वो शेयर कर दूंगा। अगर आपको यहाँ पे एडमिशन होता है तो ड्राफ्ट आरटीजीएस और नेफ्ट के थ्रू जो है वो अपना पेमेंट ट्रांसफर कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है वो है कटिहार मेडिकल कॉलेज। अगर कटिहार मेडिकल कॉलेज की फ़ी की अगर हम बात करें तो इसका जो ट्यूशन फी है जनरल के लिए 9,35,000 है, मुस्लिम माइनॉरिटी 9,35,000 है, एनआरआई कोटा का जो है वो 25,000 डॉलर है, ठीक है। 25,000 डॉलर यानी कि हो गया आपको 17 से 18 लाख रुपया, ठीक है। डेवलपमेंट फी जो है 1,20,000 है, हॉस्टल फी आपको 2.5 लाख है, student and amenity charges per annum जो है वो 50,000 है, रिफंडेबल सिक्योरिटी डिपॉजिट 1 लाख है, total payable amount at the admission जो है वो जनरल वाले बच्चे चौदह हज़ार, चौदह लाख पचपन हज़ार पे करेंगे, मुस्लिम माइनॉरिटी वाले भी 14,55,000 पे करेंगे, एनआरआई वाले बच्चे जो है वो 25,000 यूएस डॉलर यानी कि 17 से 18 लाख और प्लस ऊपर से 4 लाख जो है उनको और पे करना पड़ेगा, ठीक है बच्चों। उसके बाद जो है यहाँ पे आप यहाँ भी टोटल जो है देख सकते हैं, ट्यूशन फी जो है वो आपको 4.5 साल के लिए, रिफंडेबल आपको 4.5 साल के लिए है, रिफंडेबल सिक्योरिटी डिपॉजिट आप कोई डैमेज वगैरह नहीं करते हैं तो आपका रिफंड हो जाएगा। Fee concession, fee concession to eligible also available according to the clause 36 private university के detail seems to the available इतना। और आपको यहाँ पे क्या है ना कि 50% total seat fees as per with the fee government medical college state with concern with not applicable, ठीक है।
Not applicable. अभी एनएमसी लागू नहीं हुआ है, इस बार 2024 में 25 सितंबर की इसकी सुनवाई होनी है और ये एनएमसी रूल आने वाला भी नहीं है, ठीक है। अगर आपका यहाँ एडमिशन होता है, ये तो कॉलेज का डिटेल दिया गया है, आप नेफ्ट आरटीजीएस ऑन मोड, मोड से जो है यहाँ पे, पे पेमेंट कर सकते हैं। नारायणा मेडिकल कॉलेज जो है आपका, उसकी कॉलेज की अगर हम फी की हम बात करें जो सासाराम में है, तो यहाँ पे देख लीजिए दस लाख अड़तीस हज़ार जो है वो पर ईयर है ट्यूशन फी। एनआरआई कोटा का पच्चीस हज़ार डॉलर पर ईयर, हॉस्टल एंड मेस तीन लाख पर ईयर है, ट्रांसपोर्टेशन डेढ़ लाख है, एडमिशन चार्ज पचास हज़ार है, सिक्योरिटी डिपॉजिट दो लाख है, वन टाइम रिफंडेबल डिपॉजिट है, ठीक है। अगर आपका यहाँ एडमिशन होता है तो इसी बैंक डिटेल पर आपको जो है पूरा फी है ट्रांसफर करना पड़ेगा, ठीक है। नेताजी सुभाष मेडिकल कॉलेज की अगर हम बात करें जो बिहटा पटना में है, उसमें ट्यूशन फी जो है वो पंद्रह से सोलह लाख का है, पंद्रह हज़ार पंद्रह लाख पचास हज़ार ट्यूशन फी है, पैंतीस हज़ार डॉलर जो है वो एनआरआई कोटे के लिए है, हॉस्टल फी दो लाख है, मेस चार्ज एक लाख बीस हज़ार है, ट्रांसपोर्टेशन फी पचास हज़ार है, सिक्योरिटी डिपॉजिट दो लाख है, ठीक है। उसके बाद Buddha institute of dental science, dental का ये फी है, टोटल यहाँ पाँच, पाँच लाख है, ठीक है, टोटल पाँच लाख है कुल वार्षिक सालाना, ठीक है। उसके बाद अगर हम आते हैं, ये आपका आ गया, ये आपको ESIC medical college and hospital है, ठीक है, बिहटा में उसका है, इसका देख सकते हैं ट्यूशन फी जो है वो आपका एक लाख हो गया, एनुअल डिपॉजिट पचास हज़ार, ये गवर्नमेंट कॉलेजेस है, ठीक है। उसके बाद आपका नेक्स्ट जो कॉलेजेस है वो हो गया B R Ambedkar institute of dental science, इसकी भी फी है, आप देख सकते हैं, ट्यूशन फी जो है वो तीन लाख तैंतीस हज़ार है, एसी रूम नब्बे हज़ार, नॉन एसी रूम नब्बे हज़ार, नौ नौ हज़ार पर मंथ, और एसी रूम जो है वो पंद्रह हज़ार पर मंथ के हिसाब से आपको इसमें पे करना होगा। आईडीजीएम कॉलेज मुजफ्फरपुर, इसका फ़ी जो है वो देख सकते हैं पर एनम जो है दस लाख है, ठीक है। डेवलपमेंट फ़ी एक लाख है, हॉस्टल फ़ी जो है वो तीन लाख है, स्टूडेंट सर्विसेज चार्ज एक लाख है, सिक्योरिटी डिपॉजिट जो है वो दो लाख है, ठीक है। फ़ी जो है आपको साढ़े चार साल के लिए देना पड़ेगा, पचास हज़ार एनुअली आपको एडिशनल चार्जेस दो बॉयज़ और गर्ल्स को पे करने पड़ेंगे, ठीक है। ये आपको आरडीजीएम का फी स्ट्रक्चर। श्री नारायणा हॉस्पिटल जो सहरसा में है, इसकी फी फी की हम बात करें, देखिए फर्स्ट ईयर में तेरह लाख, सेकंड ईयर तेरह लाख, थर्ड ईयर तेरह लाख, फोर्थ ईयर तेरह लाख, फिफ्थ ईयर जो है वो आपको छः लाख पचास हज़ार, ठीक है। कम्युनिटी फूड ईटीसी जो है वो तीस हज़ार पर ईयर है। टोटल जो है आपको हो गया सोलह लाख, ठीक है। लास्ट ईयर में आपको जो फिफ्थ ईयर में जो है वो आठ लाख आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। Fee hand first year, second year, third year ये एनआरआई स्टूडेंट के लिए है पच्चीस हज़ार पर डॉलर, ठीक है। लास्ट ईयर में आपको बारह हज़ार पाँच सौ डॉलर जो है वो पे करना पड़ेगा, ठीक है। फोर्थ ईयर का जो टोटल पे कर है वो बहत्तर से पचहत्तर लाख का है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट कॉलेज है वो लॉर्ड बुद्धा मेडिकल कॉलेज, ठीक है। इसका जो है वो पंद्रह लाख पर एनम है, ठीक है, पंद्रह लाख पर एनम।
साढ़े चार साल का फ़ी जो है आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा। माता गुजरी की अगर हम बात करें तो माता गुजरी का जो फी स्ट्रक्चर है वो यहाँ पे देख लीजिए। एडमिशन फ़ी पचास हज़ार है, नौ लाख तिरसठ हज़ार जो है वो पर एनम फी है जनरल कैटेगरी की, सिख माइनॉरिटी का भी सेम है, रिफंडेबल सिक्योरिटी डिपॉजिट एक लाख है, ठीक है बच्चों। उसके बाद यहाँ पे has to sign bond, discontinuous bond भी आपको साइन करना पड़ेगा, तैंतीस लाख सत्तर हज़ार पाँच सौ आपको भरना पड़ेगा अगर आप एडमिशन लेके कॉलेज छोड़ते हैं तो, ठीक है। कटिहार मेडिकल कॉलेज में भी बॉन्ड है, ठीक है बच्चों। हॉस्टल फी दो लाख है, ठीक है। स्टूडेंट एम्यूनिटी चार्जेस दो लाख है, मेस चार्ज एक लाख है, ठीक है। बैंक डिटेल दिया गया है, एडमिशन होता है तो यहीं आपको जो है फी जो है वो एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे देखिए, ये सभी जो कॉलेजेस हैं उसका मैंने डिटेल में पूरा जो है फी स्ट्रक्चर अलग-अलग करके बना दिया है, ठीक है। ये पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप में भेज दूंगा। नारायणा का देख सकते हैं, ट्यूशन फी आपको हो गया छियालीस लाख इकहत्तर हज़ार, हॉस्टल तेरह लाख पचास हज़ार, अदर चार्जेस छः लाख, एडमिशन चार्ज पचास हज़ार, रिफंडेबल सिक्योरिटी दो लाख, टोटल जो हो गया आपको सड़सठ लाख छियालीस हज़ार। एडमिशन के टाइम में सत्रह लाख अड़तीस हज़ार के आसपास आपको देना पड़ेगा, ठीक है। माता गुजरी का टोटल जो है पैकेज आपको सत्तर लाख के आसपास है, एडमिशन के समय सोलह लाख तेरह हज़ार के आसपास आपको पे करना पड़ेगा, ठीक है। वहीं कटिहार मेडिकल कॉलेज का टोटल पैकेज जो है वो चौंसठ लाख के आसपास है, ठीक है। उसके बाद जो है मधुबनी मेडिकल कॉलेज का टोटल पैकेज जो बिरासी से तिरासी लाख के आसपास का है, ठीक है। ये पीडीएफ जो है मैं अपने टेलीग्राम चैनल में भेज दूंगा, जो भी बच्चे हैं। लॉर्ड बुद्धा का सड़सठ से अड़सठ लाख का पैकेज है, ठीक है। नेताजी सुभाष का अठासी से नब्बे लाख का पैकेज है, ठीक है। उसके बाद Shri Narayana medical college and research centre का बहत्तर से तिहत्तर लाख का पैकेज है, ठीक है। राधा देवी का जो है वो सत्तर से बहत्तर लाख का पैकेज है, ठीक है। उसके बाद नया एक हिमालय मेडिकल कॉलेज आया है, इसका भी पैकेज जो है आपका वो पचहत्तर से पचासी के बीच में रहेगा। फी स्ट्रक्चर जैसे ही ऑफिशियल वेबसाइट पर आएगा, अपडेट आएगा, मैं उस पर पूरा डिटेल में वीडियो जो है वो बना दूंगा। जो भी बच्चे प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेते हैं तो बच्चों प्राइवेट एमबीबीएस कॉलेज में बॉन्ड है, आपको इंटरनल बॉन्ड साइन करना पड़ेगा। कॉलेज छोड़ते हैं तो आपको पच्चीस से तीस लाख जो है कॉलेज का फी जो है वो भरना पड़ेगा। तो बच्चों अगर आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो रैंक बेस्ड काउंसलिंग जरूर कराइएगा। अगर फर्स्ट राउंड में आपको सीट अलॉट हो जाता है तो सेकंड राउंड में आपके पास एक चांस है कि आप कॉलेज अपग्रेड कर सकें। कोई भी काउंसलर आपसे कॉलेज दिलवाने के नाम पर दो लाख, चार लाख, पाँच लाख मैनेजमेंट कोटा, ईटीसी अदर वगैरह के लिए अगर पैसा लेता है सीट दिलवाने के नाम पर, तो ऐसे लोगों से बच करके रहिए, आपके साथ फ्रॉड हो जाएगा। बिहार ऐसे ही नहीं बदनाम है, ठीक है। इन्हीं लोगों की वजह से जो है वो बिहार को बदनामी झेलनी पड़ती है। ये ओपन सीट है, बाहर के बच्चे उस काउंसलर से कांटेक्ट करेंगे, तीन से चार लाख वो ठग लेंगे, बिहार का इमेज ऐसे में डाउन हो जाता है। तो पैसा आपको किसी काउंसलर को नहीं देना है, आप खुद भी काउंसलर कर सकते हैं। पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में वीडियो अपलोड करता हूं। अगर आपको काउंसलिंग के बारे में कोई आइडिया नहीं है, रैंक बेस्ड काउंसलिंग आपको नहीं पता है कि क्या होता है, तो मैं थोड़ा सा ओवरव्यू कर दूं। रैंक बेस्ड काउंसलिंग का मतलब है कि आपको कौन से कॉलेजेस मिल सकते हैं। तीन से चार साल का फॉलो ट्रेंड को फॉलो करते हुए पहले आपको फर्स्ट राउंड में सीट अलॉट करवाना है, उसके बाद आप कॉलेज अपग्रेड कीजिए ताकि आपको जो फर्स्ट राउंड का फर्स्ट स्टेप जो है वो मिस ना हो पाए। ठीक है, काउंसलिंग में कोई भी प्रॉब्लम हो, ठीक है, तो हमारे एक्सपर्ट के थ्रू जो है काउंसलिंग सपोर्ट गाइडेंस आप ले सकते हैं। हमारी एक्सपर्ट की टीम मिनिमम फी में, मिनिमम एंड अफोर्डेबल फी में आपके पूरे काउंसलिंग का प्रोसेस को ओवरव्यू कर देगी। ठीक है बच्चों, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।